नमस्कार, गुल्दस्ता से आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, गुरुदेव रविंद्रनाथ ट्रैगोर की कहानी, विदा कन्या के पिता के लिए धैर्यधरना थोड़ा बहुत संभोवी था, परंतु वर के पिता पलभर के लिए भी सब्र करने को तयार न थे, उन्होंने समझ लिया था कि कन्या के विवाह की आयू पार हो चुकी है, परंतु किसी प्रकार कुछ दिन और भी पार हो गये, तो इस चर शंका करने की आवश्यक्ता नहीं, किन्तु इससे भी बड़ी शंका इस बात की थी, कि कन्या की तुलना में दहेज की रकम अब भी काफी अधिक थी, वर के पिता इसी है तु इस प्रकार से जल्दी मचा रहे थे, मैं ठहरा वर, आपितु विवाह के विशे में मेरी राय से अबगत होना नितांत व्यर्थ समझा गया, अपनी कर्तव या परायानता में मैंने भी किसी प्रकार की नियूंता नहीं आने दी, यानि एमें पास करके छात्रवित्री का अधिकारी बन बैठा, परिणाम ये निकला कि मेरे संबन्ध में श्री प्रजापती के दोनों ही पक और वर्पक्ष बार बार बेचैन होने लगे, हमारी जन्म भूमी में जो पुरुष एक बार विवाह कर लेता है, उसके मन में दूसरी बार विवाह करके रचनात्मक कारियों में कोई जग्यासा या उद्वेग नहीं होता, एक बार नर मांस का स्वाद लेने पर उसके प्र एक बार नरी का अभाव घटित हुआ कि फिर सबसे पहला प्रयात्न उस अभाव को पूर्ण करने के लिए किया जाता है, ऐसा करते हुए इस बार उसका मन दूविधा में नहीं रहता कि भावी पतनी की आयू क्या है और कैसी है उसकी अवस्था, मैं देखता हूँ कि सारी दूविधा और दूश्चिंता का ठीका आज कल के लड़कों के नाम ही छूटा है, लड़कों की ओर से बारंबार विवा का प्रस्ताव होने पर उनके पिता पक्ष के चांदी के समान श्वेत केश, खिजाब की महिमा से बारंबार श्याम बन को अपना लेते हैं, और उधर बातचीत की तप्रागनी से ही लड़कों के श्याम के श्मारे चिंता परिशानी के रात के कुछ घंटों में ही उठने का उपक्रम करते हैं, आप विश्वास किजिए मेरे मन में ऐसा कोई विशय या उद्वेक का स्री गरनिश नहीं हुआ, अपितु विवा के प्रस्ताव से मन मयूर बसंद की दक्षिन पवन की शीतलता में नित्य कर उठा, कौतु हल से उलजी हुई कल्पना की नई आई हुई कोपलों के बीच, मानो घुप चुप कानाफूसी होने लगी, जिस विद्यार्थी को एड्मर्ण वर्ग की फ्रांसीसी क्रांती की और टीकाओं के प इक्स्ट बुक कमेटी के द्वारा मेरे इस लेक के पास होने की लेश मात्र भी शंका होती, तो संभवता ऐसा कहने से पूरू ही सचीत हो जाता, फरन्तु मैं ये क्या ले बैठा, क्या ये भी कोई गटना है, जिसे लेकर उपन्यास लिखने की योजना बना रहा हूँ, मेर जिना कि जो कजरारे में एक गतकई वर्षों से मन में च्छा रहे हैं, उन्हें किसी बैशाकी संध्या की तूफानी वर्षा के वेग द्वारा बिलकुल ही निश्प्राण कर दूँगा, पर ना तो बच्चों की पाठिपुस्तक ही लिखी गई, क्योंकि संस्कृत का व्या आज को बाहर प्रकट कर पाता, अता मैं देख रहा हूँ कि मेरे अंतर का सन्यासी आज अपने अटहास से अपना ही परिहास करने के लिए बैठा है, इसके अतिरित वो करे भी तो क्या, उसके अश्रुशुश्त कुछों हो गये हैं, जेट की कड़कडाती धूप, वस्तुत जेट का अश्रुशुदन क्रंधन ही तो है, जिसके साथ विवा हुआ था, उसका वास्तविक नाम नहीं बताऊंगा, क्योंकि आज ब्रम्हांड के पुरातत्व वेत्ताओं में, उसके एतिहासिक नाम के विशय में विशेश विवाद होने की शंका नहीं है, जिस तामर प पत्र पर उसका नाम अंकित है, वो मेरा ही हिदय है, वो पट और पत्नी का नाम किसी युग में बिलुप्त होगा, ये सोचना मेरी कलपना से बाहर है, परन्तु जिस सुनहरी दुनिया में वो अक्षय बना रहा, वहां इतिहास के विद्वानों का आना जाना नहीं होता है, इस पर भी मेरे इस लेक में उसका कुछना कुछ नाम तो होना ही चाहिए, अच्छा तो समझ लेजिए, शबनम उसका नाम था, क्योंकि शबनम में मुसकान और रुदन, दोनों घुल मिलकर एकाकार हो जाती है, और भोर का संदेश प्रभाव बेला तक आते ही चुक जाता ह शबनम मुसे दो ही वर्ष छोटी थी, मेरे पिता गौरीदान के विमुखों सो ये बात नहीं थी, उनके पिताजी कटर समाज विद्रोही थे, देश में प्रचलित किसी भी धर्म के प्रती उनमें श्रद्धा ना थी, उन्होंने खूब कस कर बांगला भाशा का अध्यान क एसी किसी भी वस्तु की हमारे समाज की विशाल, डियोडी या अन्तापूर में या पिछली रह पर जलक देख पाना संभव न था, इसका भी कारण यही कि उन्होंने भी कसकर बांगला भाशा का अध्यान किया था, पिता मा और पिताजी के विभिन रूप क्रांती की दो व भाव का नहीं, फिर भी बड़ी आयो वाली कन्या के साथ मेरा विवाह करना, पिता ने इसलिए स्विकार कर लिया, कि उसकी इस बड़ी सी आयो की दोनों मुठियों में दहेज की रकम भी बहुत बड़ी थी, शबनम मेरे श्वसुर की एक मात्र कन्या थी, पिता जी को पू किसी मत मतांतर का जमेला नहीं था, पश्चिम की किसी पहाड़ी रियासत के नरेश के यहां किसी उच्च पद पर थे वो, शबनम जब गोद में ही थी, तभी उसकी मा के प्यार का आचल उस पर से उठ गया था, इस बात की और उसके पिता का ध्यान भी नहीं गया, कि पुत किसी को उनकर हिदय में बिठा देता, शबनम ने यथा समय उम्र के 16 वर्ष पार कर लिये, किन्तुवे स्वाभाविक 16 वर्ष के थे, सामाजिक नहीं, किसी ने उसे योवन के प्रतिस सचेत होने का परामर्ष नहीं दिया, और नहीं उसने स्वयम उसोर देखा, मैंने 19 वर् के तृतिय वर्ष में पग रखा, ठीक तभी मेरा विवाह हो गया, समाज या समाज के ठेकिदार के मज से वो आयू विवाह के उप्युक्त है, या नहीं, इस विशे में दोनों पक्ष लड़ भिड़कर चाहे खोन खराबा कर बैठे, किन्तु मैं तो निवेदन के साथ यह कहना चाहता हूं, कि परिक्षा पास करने के है तू, ये आयू जिस प्रकार ठीक है, विवाह करने के लिए भी उससे किसी प्रकार कम नहीं, विवाह का सूत्र पात एक चित्र के द्वारा हुआ था, उस दिन में पढ़ाई लिखाई में सिर्गड़ाय बैठा था, कि मेरे सा मुख टेबुल पर शबनम का चित्र लाकर रख दिया, और कुछ पल शान्ती के साथ बिता कर कहा, लो अग जूट मूट की पढ़ाई को बन करके सच मुच की पढ़ाई करो, एक दम जी तोड़ कर परिश्रम में लगने वाली पढ़ाई लिए, चित्र किसी अनाडी चित्रक कारद्वारा खिचा गया था, कन्या के मा नहीं थी, अता उस दीर गश्याम केशों को बाद सवार कर जूडे में जड़ी, गूत कर कलकत्ते की प्रसिद शाह या मालिक कंपनी की भद्दी तंग जैकेट पहना कर, दूसरे पक्ष के नेत्रों में धूल जोगने का बर्बस प पूर्व महिमा सौंदर उसे घेरे हुए था, किसी भी एक चौकोर चौकी पर वो बैठी हुई थी, पीछे आवरंड के स्थान पर एक धारीदार शत्रंजी जूल रही थी, पास में तनिक सी उची तिपाई पर ही फूलों के सुन्दर गुलदस्ते दिख रहे थे, इरानी क सालिन पर साड़ी की तिर्ची किनार की किंचित अनाबध दो कुमल खाली पैर, चेत्र की उस रूप सुधा को जैसे ही मेरे मन के जादू का स्पर्श मिला, कि वो मेरे अंतरतम में जाग उठी, बे दोनों कज्यारी आखें मेरे सामने चिंतन को चीर कर मुझ पर चनिक असे अनों के भाव से आकर स्थिर हो गई, और उस तिर्ची किनार के निम्न भाग के दोनों अनावरित पगों ने मेरे अंतर परियान सन पर भरबस अपना घर बना लिया, पत्रे की तिथियां आई गई हो गई, विवा के दो तीन लगन भी बीद गय, किन्तु मेरे श्वसुर को चुटी मिलने का नाम ही नहीं, इधर कुछ माज से मेरे देखते देखते एक अकाल मेरी इतनी बड़ी अविवाहित उम्र को फिजूल ही उननीस्वे वर्ष की और धकेलने का प्रयास कर रहा था, श्वसुर और उनके अधिकारियों पर मुझे खीज होने लगी, विवा का अधिन ठीक अकाल की पूर्व लगन पर ही आकर पड़ा, उस दिन की शैनाई की हर तान आज मुझे इस्मरन हो रही है, उस दिन के प्रती मुहूर्थ को मैंने चेतनता के साथ इसपर्ष किया था, मेरी ये उननीस वर्ष की आयू, मेरे जीवन में सदैव रहे, मैं उसे कदा पी नहीं भूला सकूंगा, विवाह मंडप में चहू और कुलाहल सा फैला हुआ था, उसी के बीच कन्या का कोमल हाथ मैंने अपने हाथों में पाया, मुझे इस पश्ट तरीके से याद है कि यही मेरे जीवन की एक परम आश्चर जनक घटना है, मेरे मन ने बारम बार यही कहा, इसे मैंने पाया है, हासिल किया है, किन्तु किसे, ये तो दुरलब है, ये नारी है, इसके रहस्य का क्या कभी और चोर पाया जा सकता है? मेरे श्वसूर का नाम गौरी शंकर था, जिस हिमाचल पर वे उच्च पदादिकारी थे, उसे हिमाचल के मानो मोती थे, उनके गंभीर्था के शिकर पर शेत्र में कोई प्रशान्थ स्वच्च हसी उज्वल होकर छाई हुई थी, उनके हिदय के इस नई श्रोत का संधान जिसने भी एक बार लिया, उसने फिर कभी उनसे संबंध विच्चेत करने की चेश्टा नहीं की, काम पर लोटने के पूरू उन्होंने मुझे बुला कर कहा, बेटा, अपनी बच्ची को सत्रा वर्श से जानता हूँ, और तुम्हें अभी कुछ दिनों से, इस पर भी सौपा तुम्हारे ही हाथों में है, जो निदी आज तुम्हें मिली है, किसी दिन उसका मुल्य भी परक सको, इससे बढ़कर आशिरवाद मेरे पास नहीं, मेरे माता पिता ने उन्हें बारम बार आशा भरे शब्दों में कहा, समधी जी, कुछ चिंता न करना, तुम्हारी पुत्री जैसे पिता को छोड़ कर आई है, वैसे ही यहाँ माता पिता दोनों पाई, ऐसा ही समझे, शब्नम से विदा होते समय वे हस कर बोले, बिटिया, चल दिया, इस बुड़े पिता को छोड़, तिरा कौन अपना रहा है, आज से यदि इसका कुछ भी गूम हो जाए, तो इसके लिए मुझे जिम्मेदार न ठहराना, शब्नम ने उत्तर दिया, क्यों नहीं, यदि कभी इतनी सी चीज भी गूम हो गई, तो आपको हानी भरनी पड़ेगी, अंध में घर में रहती हुए जिन विश्यों पर बहुदाही जनजट खड़े हो जाते थे, उनसे उनसे पिता को बार बार सचित कर दिया, भोजन के विशह में अनियम का उन्हें खासा अभ्यास था, कुछ विशेश प्रकार के अपत्य भोजन पर उनकी विशेश रूची थी, पिता को उन सारे प्रलोभनों से यथा संभव दूर रखना, बेटी का विशेश कर्तव यथा, इसी से वो पिता का हाथ पकड़ कर बोली, बाबुजी, क्या मेरी एक बात रखेंगे? पिता ने प्रफुलित मन से कहा, मानाव इसलिए वचन देता है, कि एक दिन उसे भंग कर चैन की सांस ले सके, इससे वचन ना देना ही शेयस कर है, फिर वो कुछ न बोली, और पिता की चले जानी पर, उसने कमरे के द्वार बंद कर ली, इसके बाद की घटना का बखान अंतर्यामी ही कर सकते हैं, पिता पुत्री की अशुहेन विदाई का द्रेश, पार्शु के कक्ष की चिर कौतु हली, अन्ता पुरिकाओं ने देखा, सुना, और आलोचना की, कैसे अजीब बात है भला, रूखी सुखी जमीन पर रहते रहते, इन लोगर हिदय भी सूख कर कांटा हो गया है, माया ममत पिता का चिन लेश मात भी नहीं रहा, राम, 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 मेरे शुसुर के मित्र बनमाली बाबू नहीं हमारी बादचित पक्की की थी, वे हम लोगों के परिवार से भली भाती परिजित थे, वे मेरे शुसुर से बोले, बेटी को छोड़ कर तो तुमारा दुनिया में की पीड़ा बढ़ेगी, जिस अधिकार को एक बार त्याग चुका, उसे बार बार बनाए रखने के प्रयतने से बढ़कर विडम बना और क्या होगी, अंत में मुझे एकांत में ले जाकर, किसी अपरादी की तरह सकुचाते हुए बोले, बिटिया को पुस्तके पढ़ने क बढ़ा चाओ है, और लोगों को खिलाना पिलाना उसे बहुत अच्छा लगता है, यदि बीच बीच में तुम्हें रुपए पैसे भेज दिया करूं, इससे वे नाराज तो नहीं होंगे न, सुनकर मुझे तनिक आश्चर यह हुआ, करण, जीवन में कभी किसी भी और से धनराशी मिलने पर पिता जी नाराज हुए हो, उनका ऐसा बिगणा मिजास तो मैंने कभी नहीं देखा, जो हो, मेरे श्वसुर मानों मुझे घूस दे रहे हो, कुछ ऐसे भाव से मेरे हाथों में सौ रुपए का एक नोट थमा कर, वे वहां से चटपट चल दिये, मैंने देखा, इस बार जेब से रुमाल निकालने की बारी आ ही गई, स्तब्द होकर मैं विचारों में खो गया, मैंने अनुभव किया, कि ये लोग बिलकुल ही अन्यजाती के मानव हैं, मैंने सापाठियों में कितनों ही को तो विवा करते हुए देखा है, विवा मंत्रों के एवं अगुणों का हल कर सकता है, और इसके फलसुरूप, रिदय के बीते चिंता बनकर हल चल भी आरम हो सकती है, सो होती रहे, परन्तु निगलने के रास्ते में इससे कोई रुकावट नहीं पड़ती, किन्तु मैंने विवा मंडप में ही समझ लिया था, कि पानी क्रहण क मंत्र द्वारा जिसे प्राप्त किया जाता है, उससे घर प्यस्ती तो भली भाती चल जाती है, परन्तु उसके हिदय को पूर्ण रुपेर पाना 15 आना बाकी रह जाता है, मुझे संदे है कि वेश्व के अधिकांश पुरुष पत्नी को ठीक ठाक पाते हैं या उनको समझत बेस्त्री को ब्याह कर ले आते हैं किन्तु उपलब्द नहीं कर पाते और नक कभी उन्हें इस बात का एहसास हो पाता है कि उन्होंने पाया कुछ भी नहीं, उनकी पत्निया भी मृत्यू काल तक इस कटू सत्य से अवगत नहीं हो पाती, लेकिन मैंने ऐसा अनुभव किया कि वो मेरी साधना की निधी है, वो अचल संपत्ती नहीं, संपदा है, अगाद, रत्न राशी है, शबनम, नहीं, इस नाम से काम नहीं चलेगा, एक तो ये कि वो उसका वास्तविक नाम नहीं, और न ये उसका यथार्त परिचय है, वो तो दिवाकर की तप्त रश्मी है, गोपनी रखकर ही आखिर क्या होगा, उसका वास्तविक नाम था हे मन्ती, मैंने देखा, सत्रा वर्ष की इस सुंदरी पर यवन का पूरा आलोग बिक्रा हुआ है, तब भी इस अवस्था के गोद में भी उसे चेतनता नहीं मिली है, हिमाच्छादेच शिकर पर भोर का अलक उठा है, किन्तो हिम अभी तक गल नहीं पाया है, कैसी निश कलंक शुब्र है वो, कैसी पवित्र प्रतिमा, ये मैं नहीं जानता हूँ, मेरे मन में बराबर ये शंका बनी रहती थी, इतनी पढ़ी लिखी शिक्षित लड़की का मन पता नहीं क्यों कर पा सकूँगा, किन्तो कुछी दिवसों की उपरांत मैंने जान लिया, कि उसके मन की रहा और शिक्षा की रहा आपस में कहीं कटी ही नहीं, कब उसके सरल शुब्र मन पर हलकी सी रंगीनी चागई, नेत्र, अलस तंद्रा में जूम उठे, और देहमन मानों उच्सु को उठे, सो निश्चि हो है, ये तो हुई एक पक्ष की बात, लेकिन अब दूसरा पक्ष भी है, वो और उसके विशे में पूर्ण रूप से कहने का समय अब आप होचा है, मेरे श्वसोर राजदर्बार में उच्छ पदादिकारी थे, इसलिए उनकी कितनी धनराशी बैंके खातों में हैं, इस स धर ग्रियस्ती का काम धंदा और तौर तरीका जानने के लिए हेम खुब उच्छ सुपता दिखला रही थी, किन्तो मा ने उसे अगाद इसने दिखाने के अभिप्राय से किसी काम में हाथ नहीं लगाने दिया, यहां तक कि मायके से हेम के साथ जो पहाड़ी महरी आई थी, उसे उन्होंने वास्तों में अपने कक्ष में नहीं गुसने दिया, फिर भी उसकी जाती पाती की बारे में किसी ब्रकार का अभवाद नहीं किया, भी डरती थी कि विशेश चानमीन करने पर कहीं कोई अरुश्चिकर सत्य न सुनना पड़ जाए, दिन इसी तरह कड़ जात रुपे नगत और पांच सहस्र के आभुशन दिये थे, इधर पिताजी को किसी कृपा पात्र दलाल से पता चला कि ये धनराशी कर्ज लेकर जुटाई गई थी, जिसका ब्याज भी कुछ मामुली न था और लाक रुपे की अफवा तो बिलकुल उड़ाई हुई थी, वास पिताजी ने किसी तर्क पद्दती से आज उन्होंने ये बिलकुल पक्का निश्चे कर लिया था कि उनके समधी ने जान बुझ कर ये धोखा उनके साथ किया है, इसके अलावा पिताजी की ये धारना थी कि मेरे शुसुर राजा के मुख्य मंत्री या उसी समान किसी उच् शिक्षा विभाग के अध्यक्षें, पिताजी ने टीका की अर्थात विद्याले के मुख्या ध्यापक, विश्व में जितने भी भद्र पद हैं, उनमें सबसे उचा है, पिताजी ने बड़ी बड़ी आशाय कर रखी थी, कि आज नहीं तो कल श्वसुर के अवकाश प्रा बड़ी में आजुटा, भधु को देखते ही, उनमें एक छोड़ से दूसरे छोड़ तक कानाफूसी की लहर दोड़ गई, क्रमशा अस्फुट हुई, दूर के नात्य के सम्मंदित नानी ने कहा, आग लगे मेरे भागे को, नई बहु ने तो उम्र में भी मुझे हरा दिय सुनकर नानी की समवयस का वोल उठी, अरे हां में न हराएगी, तो हमारा बच्चा विदेश से बहु लाने ही क्यों जाएगा, मा ने उग्रता के साथ उत्तर दिया, भैया रे, ये क्या बात हो रही है, बहु ने अभी ग्यारा पार नहीं किये, यही अगले फालकुन में ब सो बेटिया रानी, इतनी कमजोर तो हमारी निगाह अभी नहीं हुई है, हमारे ख्याल से तो लड़की वालों ने जरूर उमर कुछ दबा कर बताई है, मा ने कहा, हम लोगों ने जनम पत्री देखी है, बात सच है, कि जनम पत्री से ही तो प्रमारित होता है, कि बहु की उम सत्रा है, विद्धाओं ने कहा, सो जनम पत्री में क्या धोखा धड़ी नहीं चलती, इस बात पर घोर बाद विवाद छड़ गया, यहां तक कि संघर्ष की नौबत आ गई, उसी शनवा हेमा पहुची, उन दोनों विद्धाओं में से एक ने उसी से पूचा, बहुरानी, तुम्हारी उमर क्या है, बताओ तो भला, मा ने आखों से संकेत किया, पर तो हेम उनका मतलम नहीं समझी, बोली, सत्रा, मा तिल मिला उठी, उसने उसी अवस्था में कहा, तुम्हें मालूम नहीं है, हेम विरोत प्रदर्शन करते हुए बोली, मुझे ठीक मालूम है, मेरी उमर सत्रा है, प्रिद्धाओं ने गुचुप एक दूसरे के हाथ दबाए, बहु की मुर्खता पर खीच कर मा बोली, तुम्हें तो सम मालूम है, तेकिन तुम्हारे बाबुजी ने हमसे खोद कहा कि तुम्हारी उमर ग्या रहा है, सुनकर हेम चौक उठी बोली, बाबु अपकी बार हेम संकित समझ गई, लेकिन उसने कंट को और भी मजबूत करके कहा, बाबुजी ऐसी बात कभी नहीं कह सकते, मा ने सुर को धीमा करके कहा, तु क्या मुझे जूटा ठहराना चाहती है, हेम ने फिर वही दुराया, बाबुजी कभी जूट नहीं बोलते, इसके नहीं, मा ने नाराज होकर पिताजी के सम्मुक अपनी बहु की मूरता और जिद्धिपन की शिकायद रखी, पिताजी ने उसी छण हेम को बुला कर धमकाते हुए कहा, इतनी बड़ी अविवाहित कन्या की अवस्था सत्रह वर्ष की थी, वो कन्या के लिए कोई बढ़पन की बात है, जो उसका डिंडोरा पीटती फिरोगी, हमारे घर में ये सम नहीं चलेगा कहे देता हूँ, हाई रे भाग्य, बहुरानी के प्रती पिताजी का यह मधु मिश्यत पंचमस्वर, इस प्रकार उस्ताद बाजखा के घोर शटश तक कैसे उतर आया, हेमने व्यतित हो कर पूछा, यदि कोई उम्र जानना चाहे तो क्या अक्तर दूँ, पिताजी बोले, जूट बोलने की आवश्यक्ता नहीं, कह दिया करो मुझे नहीं पता, मेरी सास मा जानती है, हेम की दुरगती पर दुख क्या प्रकट करो, उसके समक्ष तो मेरा मस्तक ही नत हो गया, मैं किसी संशे की छाया में मलान हो उठी, भीत म्रेगी की तरह मानो, उसने मेरे मुख की और देखा और सोचा, मैं कदाचित इन्हें नहीं पहचानता, उस दिन मैंने एक सुन्दर, जिल्द वाली अंग्रेजी कविताओं की एक पुस्तक क्रे करके उसके लिए ले ले आया था, उसने पुस्तक को अपने सुन्दर हाथों से थामा, फिर धीमे से गोद में रखकर एक बार भी खोल कर नहीं देखा, मैंने उसके दाएं हाथ को अपने हाथों में लेकर कहा, हेम, मुझ पर नाराज ना हो ना, मैं तो तुम्हारे सत्य के बंधन में बदा हुआ हूँ, सुन उसे और भी कुछ कहने की आवशकता ही कहा, इधर पिताजी की आर्थिक तरक्की के कुछ दिनों बाद से स्रिष्टी करता के उस अनुगरह को चिर इस्थाई कर रखने के स्वार्थ से हमारे यहां नए उत्साह से पूजा पाड़ चल रहा था, आज तक कभी भी पूजा अ प्रश्टु कुछ ऐसा ना था जिसे सुनकर किसी के सिर पर आस्मान तूट पड़ता, ये तो सब लोग भली प्रकार जानते थे कि मात्री ही ना हेम प्रवास में ही इतनी बड़ी हुई है, तब भी इस उद्देश का आशयतों केवल हेम को लजजित करना ही था, सो सबी ने अपने काल पर हतेली रख कर कहा, हाए मैया, ये भला कैसी बात है, आकर किस नास्तिक के घर की बेटी है, बहु घर की लक्ष्मी अब इस ग्रियस्ती से विदा होने ही वाली है, देरी मत समझना, और इसी प्रसंग में हेम के पिता को लक्ष करके न जाने कितनी अकतनी बाते क कटू आलोचना की हवा जब से चलनी आरम हुई थी, तब से हेम आज तक बराबर चुप रहकर सब सहन करती आ रही थी, कभी पल भर के लिए भी उसने किसी के सामने अश्रू ना बहा है, पर तो आज, आज तो उसकी बड़ी बड़ी आँखों को प्लावित करती ही अश्रू वहां मेरे बाबुजी को सब लोग रिशी कहते हैं, रिशी मानते हैं, सुनकर उपस्तित लोगों ने पेट भर दिल के गुबार निकाले, इस घटना के उपरांत, जब कभी उसके पिता का उल्ले करना होता, तो सब लोग यही कहते, तुम्हारे रिशी बाबुजी, इस बह सबने अच्छी प्रकार समझ लिया था, वास्तव में मेरे श्वय सुर्ब्रामण थे, और ना इसाई, और बहुत करके नास्तिक भी नहीं, पूजा अर्चना की बात कभी उनके ध्यान में ही नहीं, बेटी को उन्होंने शिक्षित बनाने का प्रयत्न अवर्ष्य किया था, कितने ही उपदेश भी दिये थे, किन्तु स्रिष्टी करता के संबन में कोई उपदेश नहीं दिया, इसी बारे में पूछने पर उन्होंने इतना ही कहा, जिस विशय को मैं स्वयम नहीं जानता, उसे सिकलाना किवल कपट ही होगा, ससुराल में हेम की एक सचमुझ की भक्तिन थी, मेरी छोटी भगिनी नारायानी, वो अपने भावी को बहुत स्नेह करती थी, उसके लिए उस बिचारी को काफी प्रतार्णना सहनी पड़ती थी, घर में हेम के अपमान की कहानी मुझे उसी से सुनने को मिलती थी, हेम के से वो जो पाती, वो मुझे पढ़ने के लिए दे देती, ये पत्रे छोटे होने पर भी रस से भरपूर होते थे, वो स्वैम भी उनको जब कभी पत्र लिखती, तो मुझे अवश्य दिखा देती, बाबुजी के साथ उसका जो नाता था, उसमें अपने साथ मुझे भी बर की भागी बनाए बिना उसका दामपत्य पूर्ण जो नहीं हो पाता, उसके इन पन्नों में ससुराल के सम्मन्द में किसी प्रकार की शिकायत का आभास मात्र भी नहीं, यदि होता, भावी आशंका की संभावना थी, कारण, नारायनी से मैंने सुन लिया था, कि जाच के लि नहीं, बलकि आशा तूटने का दुखी संभोता उन्हें ज्यादा टिसा करता था, इसलिए उन्होंने चिड़ कर कहना शुरू कर दिया, कि आकिर इतनी जल्दी जल्दी पत्र डालने की ही भला कौनसी जरूरत है, मानो बाबा ही सब कुछ है, हम लोग क्या कोई नहीं, और इसी प्रकार की अनेक अरुचिकर बातों का ताता शुरू हो गया, मैंने शुब्ध होकर हेम से कहा, तुम बाबुजी को पत्र लिखती हो, वो किसी और को ना देकर मुझे ही दे दिया करो, कॉलिज जाते समय राह में छोड़ दिया करूंगा, हेम ने चकित होकर पूछा, क बिये की उपादी अब ताक पर धरी रहेगी, आकिर उस बेचारी का भला दोशी क्या है, सो तो है ही, दोश किसी का है, तो वो बेचारी हेम का, उसकी उम्र सत्रह वश्की है, वो उसका पहला दोश है, स्रिष्टी करता का विधान ही ऐसा है, ये भी हेम का तीसरा दोश है, इसलिए तो मेरे हिदय के अडू-डू में समस्त आकाश इस तरह की बासुरी की तान साधे हुए है। बिये के उपादी को निर्विकार भाव से मैं चूले में फूख सकता था। किन्तु हेम के कल्याण के लिए मैंने प्रण किया, मैं अवश्य उत्तिन होँगा और अच्छे अंकों से। दो कारण से मुझे अपने प्रण को पूरा कर पाने का भरोसा था। एक तो हेम के अगाद इसनेह में ऐसा आकाश व्यापी विस्तार था, कि वो मन को संकीन आसकती में फसा कर नहीं रखती। उस इसनेह के आसपास कोई खूबी स्वास्तवर्दक वायू बहा करती थी। दूसरे, परिक्षा की पुस्तके कुछ ऐसी थी, जिने हेम के साथ साथ पढ़ना असंभव ना था, सो मैं कमर कसकर परिक्षा पास करने के उद्योग में जुट गया। एक दिन रविवार की दुपरिया में बाहर के कमरे में बैटा हुआ मैं मौटिन की आचार शास्त्रवाली पुस्तक की खास खास पंक्तियों के मध्य के पत को चीरते हुए लाल पिंसिल का हल चलाय जा रहा था। कि अचानक सामने की और मेरी दिष्ठी जा पहुँची। कमरे के सामने आंगन की उत्तर की और अंतपुर को जाने वाली एक जीना था। इसी बंद जीने के बाहर की तरफ सीकजेदार खड़कियां थी। मैंने देखा कि हेम उनी में से किसी एक खड़की के पास पश्चिम की और निहारती हुई चुपचाप बैठी है। उस और मलिक की बग्या है जिसमें कचनार का पेड़ गुलाबी पुश्पों के भार को समाले हुए खड़ा है। इस भाशाहीन गहरी वेदना के रूप को आज तक इतने सूस्पष्ट भाव से मैंने कभी नहीं देखा था। खास कुछ भी नहीं अपने कमरे में से मैं किंचित पीछे की और दिवार के सहरे टिके उसके सिर के भंगी भाव भली भाती देख पा रहा था। मेरा अपना जिवान इस तरह लवालब भर गया था कि किसी प्रकार की भी कोई शून्यत मैंने आज तक देखी ही नहीं थी। आज अकसमात अपने बिल्कुल ही पार्शूय मैंने किसी बहुत निराश का घना गढ़ा दिखा था। इस तलहीन गर्द को मैं क्यों कर? कैसे पूरा कर सकूंगा? मुझे तो जीवन में कुछ भी छोड़ना नहीं पड़ा, ना घर, ना द्वार, और ना आज तक किसी प्रकार का अभ्यास ही, लेकिन हेम को? हेम को तो सभी को छोड़कर और दूर चलकर मेरी पास आना पड़ा। इसका परिणाम कितना अधिक है, सो मैंने भली भाती सोचा भी नहीं, हमारे घर में अपमान के काटों की सेच पर वो बैठी है, उसको हमने आपस में विभक्त कर लिया है, उस वेदना के आसव को हम दोनों ने एक साथ ही पिया था, इसलिए हम दोनों एक दूसरे के निकट परन्तु ही माचल में पली हुई ये गिरी नंदिनी 17 वर्ष की लंबी अवधी तक, अपने बाया और अंतह जीवन में कैसी विशाल युक्ति के मध्य पली थी, कैसे कठोर सत्य और उदार आलोक में उसकी छवी, एवन प्रकृती इस प्रकार स्वच्च और सबल हो चुकी ह उस सारे वैभों से आज हेम का नाता किस प्रकार निश्चुरता के साथ तोड़ दिया गया है, इस बात का आज से पूर्व मैंने कभी अनभो नहीं किया था, कारण उस इस्थान पर हेम के साथ मेरा आसन बराबरी का न था, वो तो अंदर ही अंदर पल पल तिल-तिल करके मैं सब दे सकता था, किन्तु मुक्ती नहीं, मुक्ती मेरे अंतर में ही कहा है, इसी हेतु कलकत्ता की इस सकरी गली में, खिड़की के सिंक्चों के भीतर से मूख आकाश के साथ उसके मूख मन की बात चीत हुआ करती, किसी दिन रात को उठकर मैंने दीखा, वो बिच्छोने पर नहीं है, हातों पर सिर को थाम कर तारों से भरपूर आकाश की और मों उठाए, वो छट पर लेटी है, मार्टिन का चरितरता का बखान वहां पड़ा रह गया, मैं सोचने लगा, कि मेरा करतवे क्या है, बाले काल से ही पिताजी के साथ मेरे संबंद में, मेरे संकोच की स समक्षो कर भी कभी उनसे किसी वस्तु के लिए प्रार्तना करने की ना तो मेरी आदत ही थी, पर ना साहस ही, किन्तो आज मुझसे ना रहा गया, लाज और संकोच को ताक पर धर कर, मैं उनसे कही ही बैठा, उसकी तबियत आजकल कुछ अच्छी नहीं है, सो एक बार जाजी चकित रह गये, उनके मन में इस बात का तनिक भी संदेह ना रहा, कि हेम नहीं मुझ में इस अभूत पुर्व साहस का बीजारोपन किया है, और अच्छी प्रकार से सिखा पढ़ा कर यहां भेजा है, वेततकाल ही उठकर अंतवपुर में गये, और हेम से पूछा, ब पिता ने सोचा उत्तर तेज दिखाने के लिए है, किन्तु हेम जो प्रति दिन सुखती जा रही थी, सो नेत्य प्रति देखते रहने के कारण हम लोग समझ नहीं पाते थे, एक दिन बनमाली बाबु ने उससे देखा तो चौक पड़े, बे बोले, हैं, ये क्या, तेरा मु कि ऐसा कैसा हो गया है हेम, बीमार तो नहीं हो, हेम ने कहा नहीं, परन्तु इस घटना के दस दिन बाद ही अकासमात मेरे स्षुर आप पहुचे, अवर्शी ही बनमाली बाबु ने हेम की तबियत की बात लिखी होगी, विवाह के उपरान पिता से विदा होते हुए हेम ने अपने अशु रोक लिये थे, किन्तो आज, जैसे ही उन्होंने उसकी ठोड़ी छुकर मुख को उपर उठाया, तो अशुओं का बाध तूट गया, उसकी भीगी पलकों ने सब कुछ बता दिया, वो बाबु जी को मुख से आधी बात भी न कह सकी, वे इतना भी न पूच पाए, कि तू कैसी है, बेटी की शीन्द गती, मलान मुख और पलकों को देखते ही उनकी छाती टूक हो गई, हेम बाबु जी का हाथ पकड़ कर उन्हें शयान का अक्ष में ले गई, कितनी बातें तो पूचने की है, बाबु जी की तबियत भी तो ठीक नहीं दिखाई दे थी, हेम बाबु जी के साथ माई के जाने के लिए उद्यत हो गई, बनमाली बाबु ने भी समधी जी से इस बात का संकेत किया, लेकिन अन्तता बात पिता जी की ही रही, उसके आगे हेम की अकंशा कुचल दी गई, बाब बेटी को विदा करने की बेला फिर एक बारा पहु ति इस हवेली में कदम रखा, तो मैं दर्वासा बंद कर लूगी, बाबु जी ने उसी मुद्रा में उत्तर दिया, बेटी, भागे में फिर आना लिखा, तो साथ में सेंध लगाने के आउजान भी लिता आउँगा, इसके बाद हेम के मुकी वो मुसकान फिर कभी देखने को नहीं मिली, फिर क्या हुआ, सो मुझसे कहा नहीं जाएगा, सुनता हूँ, मा फिर उप्युक्त वधो की खोज में है, संभव है, किसी दिन मा के अनुरोद की अवहेलना मुझसे ना हो सके, यही मुम्किन है, क्योंकि फैर छोड़िए इन भेद भरी बातों को मुझसे खोड़िए जो, संसे कहा नहीं जसनला, संसे कहा नहीं जाएके, संभव है, क्योंकि लुद्वधो क्योंकि प्यूक्याटे, नहींकि की अवहेशिए लिudgeले Position saving झाल झाल